नमस्कार मित्रों, आइए आज हम लोग ट्रांसफॉर्मेशन के एक पार्ट का अध्ययन करते हैं जिसका नाम है interchange of assertive and interrogative sentence. Assertive sentence को Interrogative Sentence में बदलना और Interrogative Sentence को Assertive Sentence में बदलना। इसका पहला है कि Assertive Sentence को Interrogative Sentence में परिवर्तन करना। देखिए तो इसका रूल फर्स्ट है कि Assertive से Interrogative बनाते समय सेंटेंस की सहायक क्रिया जैसे is, am, are, was, were, will, can आदि को, आदि में मतलब मे, माइट, वुड, शुड ये सब आ जाएगा, आदि को वाक्यों में सबसे पहले ले आते हैं, अर्थात तो वाक्य को उसी क्रिया से शुरू करते हैं। जैसा आप जानते हैं मित्रों कि Interrogative बनाते समय जो है ये सारी क्रियाएं इसी से शुरू होती हैं, पहले यही आता है, is, are, am, was, were, can, could, may, might, would, should, ये सब पहले आ जाएगा। जो, जो भी टेंस रहेगा उस टेंस के हेल्पिंग वर्ब, यदि पास्ट में रहेगा तो do does पहले आएगा, यदि पास्ट में रहेगा तो डिड पहले आएगा, प्रेजेंट इंडिफिनिट में रहेगा तो डू और डज आएगा, या is R M रहेगा तो ये पहले आ जाएगा। दूसरा देखिए रूल सेकंड है, यदि Assertive Sentence अफर्मेटिव होता है तो ध्यान, ध्यान रखिए मित्रों, Assertive, Assertive, Assertive Sentence दो प्रकार का होता है, अफर्मेटिव और निगेटिव। हाँ, ये ध्यान रखिएगा। यदि Assertive Sentence अफर्मेटिव होता है तो होता है उसको Interrogative में बदलने पर वह निगेटिव सेंटेंस बन जाता है। यदि मित्रों, यदि जो वा, जो वाक्य आपको ट्रांसफॉर्म करना है, यदि वह अफर्मेटिव है तो बदले, तो बदलेंगे आप निगेटिव हो जाएगा, अर्थात अफर्मेटिव रहेगा तो उसमें नाट नहीं रहेगा और आप जब Interrogative में चेंज करे, करेंगे तो नाट लगा देंगे। इसके विपरीत यदि Assertive Sentence निगेटिव है तो, इसके विपरीत यदि Assertive Sentence निगेटिव है अर्थात उसमें नाट लगा है तो क्या करेंगे, Interrogative में बदलने पर वह अफर्मेटिव सेंटेंस हो, हो जाता है। जब Interrogative में बदलेंगे तो अफर्मेटिव सेंटेंस हो जाएगा, अर्थात यदि नाट लगा है तो, तो नाट हटा देंगे, अर्थात उसमें आए हुए नेगेटिव शब्द जैसे नाट आदि हटा दिए जाते हैं। और क्या कि नेवर के स्थान पर, देखिए नेवर मीन्स होता है कभी नहीं, ये नकारात्मक होता है। नेवर के स्थान पर क्या करेंगे, नेवर, नेवर के स्थान पर एवर का प्रयोग करेंगे। देखिए यहाँ एवर है, ई वी ई आर, तथा नो के स्थान पर एनी हो जाता है। आए मित्रों, तो उदाहरण देखते हैं। देखिए, Tagore was a great poet, Tagore एक महान कवि थे। अब देखिए हम क्या करेंगे, इसकी हेल्प में क्या है, वाज है, तो हम इसको शुरू में कर देंगे वाज, फिर सब्जेक्ट को उसके बाद रखेंगे।
फिर देखिए इसमें Assertive Sentence में अफर्मेटिव वाक्य है क्योंकि इसमें नॉट नहीं है, तो हम नियम में पढ़े कि यदि नॉट नहीं रहेगा तो हम नॉट लगा देंगे और नॉट रहेगा तो हटा देंगे। देखिए इसमें नॉट नहीं तो हम क्या करेंगे, नॉट लगा देंगे और ग्रेट पोएट। और दोनों का अर्थ भी देख लीजिए। ये कह रहा है कि Tagore was a great poet, Tagore एक महान कवि थे। जब इसका अर्थ क्या है, was Tagore not a great poet, क्या टैगोर महान कवि नहीं थे? वाक्य के सेंस को समझ, समझेंगे तो आसानी समझ में आएगा। जैसे अगर ये कहा जाए सूर्य गर्म होता है, सूर्य गर्म है, और ये कहा जाए क्या सूर्य गर्म नहीं है, तो उसका सेंस वही आएगा, सूर्य, सूर्य गर्म है। अगला देखिए, you can not win this match, तुम इस मैच को नहीं जीत सकते। अब देखिए इसमें नॉट लगा है तो हम क्या करेंगे कि बदलते समय नॉट को हटा देंगे। तो पहले जो कैन हो, कैन को शुरू में लिख देंगे कैन, फिर सब्जेक्ट लिखेंगे, नॉट है तो नॉट को हटा देंगे, बाकी सब उसी तरह विन दिस मैच। अब दोनों का अर्थ भी देख लीजिए। इसका अर्थ है you can not win this match, तुम इस मैच को नहीं जीत सकते। इसका अर्थ देखिए, can you win this match, क्या तुम इस मैच को जीत सकते हो? मित्रों कहने का संदर्भ अर्थ समझिए तभी समझ में आएगा। जैसे अगर कहा जाए क्या तुम सूर्य पर पहुंच सकते हो, मतलब नहीं पहुंच सकते। क्या तुम खली को हरा सकते हो, मतलब नहीं हरा सकते। ये, ये कहने के भाव पर निर्भर करता है, भाव कहने के स्टाइल से जो है वाक्य का अर्थ बदल जाता है मित्रों। अगला देखिए, he will never forget my kindness, करा ही वह, ही वह कभी भी मेरी दयालुता को नहीं भूलेगा, वह कभी मेरी दयालुता को नहीं भूलेगा। आप देखिए इसमें नेवर लगा है, तो मित्रों हम पढ़े तो ऊपर वाले में कि नेवर को, नेवर के स्थान पर एवर तथा नो के स्थान पर एनी का प्रयोग करते हैं, तो नेवर तो क्या हो जाएगा, एवर में चेंज हो जाएगा। देखिए विल को शुरू में कर देंगे विल, फिर सब्जेक्ट will he, never को इवर में, बाकी सेम उसी तरह फॉरगेट माई काइंडनेस। अब अर्थ भी देख लीजिए, he will never forget my kindness, वह मेरी दयालुता को कभी नहीं भूलेगा। और नीचे वाले का अर्थ है will he ever forget my kindness, क्या वह कभी मेरी दयालुता को भूलेगा, अर्थात नहीं भूलेगा। अगले वाक्य देखिए मित्र, ठीक है, the teacher asked Rakesh to be a good boy, अध्यापक ने राकेश से कहा एक अच्छा लड़का बनने के लिए। अध्यापक ने राकेश से एक अच्छा लड़का बनने के लिए कहा। देखिए मित्रों यहाँ पर क्रिया का सेकेंड फॉर्म लगा है, इसका मतलब ये वाक्य जो है पास्ट इंडेफिनिट में है, और आप जानते हैं कि पास्ट इंडेफिनिट को जब हम Interrogative में चेंज करेंगे तो डिड हो जाएगा। यदि प्रेजेंट इंडेफिनिट रहता तो डू और डज होता, तो यहाँ पर डिड हो जाएगा इसकी हेल्पिंग वर्ब शुरू में। उसके बाद सब्जेक्ट did the teacher, अब देखिए इसमें नॉट नहीं है ऊपर वाले में, तो हम नॉट लगा देंगे और यहाँ पर क्रिया का फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे मित्रों, इसलिए क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य जो है यदि अफर्मेटिव है तो क्रिया का सेकंड फॉर्म लगता है, और यदि Interrogative और निगेटिव है तो क्रिया का फर्स्ट फॉर्म लगेगा। यहाँ डिड लगा तो यहाँ पर क्रिया का फर्स्ट फॉर्म लगेगा और बाकी सेम वाक्य को उसी तरह लिख देंगे। मित्रों इसके अर्थ को भी देख लेते हैं। देखिए, the teacher asked Rakesh to be a good boy, अध्यापक ने राकेश से एक अच्छा लड़का बनने के लिए कहा। अब इसका अर्थ क्या आ रहा है? Did the teacher not ask Rakesh to be a good boy, क्या अध्यापक ने, क्या अध्यापक ने राकेश से एक अच्छा लड़का बनने के लिए नहीं कहा? मतलब कहा। अगला देखिए, नो वन नोज यू, कोई तुम्हें कोई नहीं जानता। अब देखिए नो वन नोज तुम्हें कोई नहीं जानता, इसमें नो में यस लगा, इसका मतलब ये प्रेजेंट इंडिफिनिट में है। और जब हम प्रेजेंट इंडिफिनिट में Interrogative में बदलेंगे तो बताएँ प्रेजेंट इंडिफिनिट डू और Interrogative में क्या लगता है, डू और डज लगता है। तो यहाँ पर डज लगेगा क्योंकि नो का एनी हो जाएगा, कि डज नो का any, does anyone know you. अब अर्थ भी देख लीजिए, पहले का अर्थ है नो वन नोज यू, तुम्हें कोई नहीं जानता। दूसरे का अर्थ है डज एनी वन नो यू, क्या तुम्हें कोई जानता है, मतलब कोई नहीं जानता। अब इस वाक्य में तो ऐसे बना सकते हैं, इसका भी देखिए ये भावार्थ है, हु नोज यू, तुम्हें कौन जानता है। पहले का अर्थ है तुम्हें कोई नहीं जानता, इसका अर्थ है हु नोज यू का मतलब तुम्हें कौन जानता है, मतलब कोई नहीं जानता। इस वाक्य को ऐसे बना सकते हैं और इस, और इस तरह भी चेंज कर सकते हैं। आइए अगला देखें, everybody likes to become great, प्रत्येक व्यक्ति महान बनना चाहता है। अब देखिए इसमें भी, इसमें लाइक में एस लगा, इसका मतलब ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, तो हम डू और तो हम डू डस को पहले लिखेंगे। देखिए डस फिर सब्जेक्ट एवरीबडी, इसमें देखिए नॉट नहीं है तो हम नॉट लगा देंगे, नॉट और बाकी सेम उसी तरह लाइक टू बिकम ग्रेट। देखिए ऊपर का मतलब है कि everybody likes to become great, प्रत्येक व्यक्ति महान बनना चाहता है। देखिए नीचे वाला क्या अर्थ क्या है, does everybody not like to become great, क्या प्रत्येक व्यक्ति महान बनना नहीं चाहता, अर्थात बनना चाहता है, या हु से ही बना देंगे, who does not like to become great, कौन महान बनना नहीं चाहता, मतलब प्रत्येक व्यक्ति महान बनना चाहता है, चाहे ऐसे बनाइए चाहे ऐसे बनाइए। आइए अगला देखते हैं, it is no good to help this poor man. देखिए इसका अर्थ है इट इज नो गुड, कोई लाभ नहीं है to help this poor man, इस गरीब आदमी की मदद करने से, मतलब इस गरीब आदमी की मदद करने से कोई लाभ नहीं है। से मित्र देखो उसको उसी तरह बनाएँगे, इसको शुरू में लिख देंगे इज, फिर सब्जेक्ट लिख देंगे इज इट, नो है तो नो को एनी में चेंज कर देंगे, is it any good to help this poor man, बाकी सेम उसी तरह। तो इसके अर्थ को भी लिख-, अ, देख लीजिए, ऊपर वाले का अर्थ है कि it is no good to help this poor man, इस गरीब आदमी की मदद करने से कोई लाभ नहीं है। नीचे का मतलब क्या है, is it any good to help this poor man, क्या इस गरीब व्यक्ति की मदद करने से कोई लाभ है, मतलब नहीं है। या या तो देखिए ये, ये सिंपल है, या तो हम ऐसे भी चेंज कर सकते हैं। इसका अर्थ देखिए, what good is it to help this poor man, इस गरीब व्यक्ति की मदद करने से क्या लाभ है। इसका अर्थ है कि इस गरीब व्यक्ति की मदद करने से क्या लाभ है, मतलब इस गरीब की मदद करने से कोई लाभ नहीं है। मतलब मित्रों ये याद रखिएगा, अगर ये आपको कठिन लगे तो ये वाला इसका ये, ये वाला याद रखिएगा, एकदम इजी है। इसको शुरू कर देंगे, फिर सब्जेक्ट लगा देंगे, नो का एनी कर देंगे, बाकी उसी तरह लिख देंगे। अगला देखिए, their glory can never fade, glory means यश, उनका यश जो है कैन नेवर फेड, कभी समाप्त नहीं हो सकता। फेड मीन समाप्त होना, उनका यश कभी समाप्त नहीं हो सकता। अब देखिए हम जो है इसको इस तरह देखिए मित्रों, या तो पहले से बताते थे, हम इसको पहले कर देंगे, कैन को शुरू में कर देंगे। देखिए ऐसे बता, नीचे बता देते हैं, देखिए कैन को शुरू में कर देंगे तो यह कैन, फिर उसके बाद सब्जेक्ट देयर ग्लोरी, अब नेवर का एवर, फिर उसके बाद फेड। देखिए इसका अर्थ है their glory can never fade, उनका यश कभी समाप्त नहीं हो सकता। इसका मतलब है can their glory ever fade, क्या उनका यश कभी समाप्त हो सकता है, मतलब कभी नहीं। या ये इजी है, ऐसे बता या ऐसे बना सकते हैं, when can their glory, when can their glory fade, उनका यश कब समाप्त हो सकता है, अर्थात कभी नहीं समाप्त हो सकता है। फिर से देखिए, their glory can never fade, उनका यश कभी समाप्त नहीं हो सकता, इसका इस तरह बना है, कैन को यहाँ कर दिए हैं, फिर देयर ग्लोरी को लिख दिए हैं, फिर नेवर का इवर और फेड। इसका अर्थ है उनका यश कभी समाप्त नहीं हो सकता। इसका अर्थ है can their glory ever fade, क्या उनका यश कभी समाप्त हो सकता है, अर्थात कभी नहीं समाप्त हो सकता। या when can their glory fade, उनका यश कब समाप्त हो सकता है, अर्थात कभी समाप्त नहीं हो सकता। धन्यवाद मित्रों।